चीन और भारतीय सेना के बीच हुई झड़प। झड़प के बाद Arunachal Pradesh का Tawang एक बार फिर से चर्चा में है। भारत चीन के बीच सीमा विवाद की वजह से Tawang में भारतीय सेना के मिलिट्री वाहनों की आवाजाही ज़्यादा रही है। हालाँकि Tawang अपनी बेमिसाल खूबसूरती और बौद्ध मठों के लिए मशहूर है। यहाँ यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य, बर्फीले पहाड़, हरी भरी वादियाँ मन मोह लेती है। यहाँ एक एशिया के सबसे बड़ा मठ Tawang भी है। अपने बौद्ध मठों के लिए यह शहर पूरे दुनिया में पहचाना जाता है। यह मठ समुद्री तल से लगभग तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पे स्थित है। इसे भारत के सबसे बड़े और दुनिया के सबसे बड़े मठ का दर्जा प्राप्त है। यह करीब चार सौ साल पुरानी है, जो तीन सौ से भी अधिक बौद्ध भिक्षुकों के आश्रम स्थल के रूप में जाना जाता है। Tawang की झीलें इस शहर की खूबसूरती और ज़्यादा आकर्षित बना। Tawang की नदी, नदियाँ और झरने भी पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। बेहद शांत और समुद्र नदियों के पास अक्सर लोग घूमने फिरने और पिकनिक मनाने के लिए आते हैं। Tawang जाने के सबसे अच्छा समय मार्च और दिसंबर महीने में है, क्योंकि ये जगह गर्मियों और मानसून के मानसून में घूमने के लिए परफेक्ट है। लेकिन अगर आप बर्फीली और बर्फ़ से ढके पहाड़ों का मज़ा लेना चाहते हैं तो यह यहाँ सर्दियों के मौसम में जाएँ। हालाँकि सर्दियों में यह यहाँ का तापमान एक से तीन डिग्री के आसपास रहता है।